अस्सलाम वालेकुम friends, my name is Bilal Rashid and welcome to my YouTube channel bilal programmer. Friends, nested for loop के अंदर हम लोग आज एक pattern बनाएंगे जिस तरह आपको विजिबल हो रहा है। तो अब ये सब सीखने के लिए आपको जो है सबसे पहले For Loop आना चाहिए अच्छे तरह से, तभी आप जाकर नेस्टेड For Loop का प्रोग्राम जो है वो बना सकेंगे, समझ सकेंगे। तो मैं बेसिकली जितने भी अपने वीडियोस जो हैं For Loop के अकॉर्डिंग सेंड कर अपलोड कर चुका हूँ, तो मैं उन सब का लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इस वीडियो के, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। चलें फ्रेंड्स, स्टार्ट करते हैं इसको। तो सबसे पहले हम लोग, मैंने अपने जिस तरह प्रीवियस लेक्चर के अंदर बताया था इंट्रोडक्शन नेस्टेड For Loop के अंदर आउटर लूप और इनर लूप के बारे में, तो अगर आपने वो वीडियो भी नहीं देखी तो वो वीडियो भी आप लोग देख लें, तभी जाकर आपको जो है ये आज का लेक्चर जो है समझ आएगा। हम लोग डिक्लेयर करते हैं कोई variable int a equal to कर देते हैं वन, और फिर int a less than and equal to five. Basically हम लोग फाइव तक इसको प्रिंट करवाएंगे, फाइव और फिर ए इंक्रीमेंट। तो हम लोग सिंपली लूप जो है वो इसको एग्जीक्यूट कराएंगे कि हमारे पास प्रोग्राम जो है ठीक से रन होता है या नहीं। इसका नाम लिखते हैं चेक इट, इसको एग्जीक्यूट करते हैं। तो सबसे पहले आप लोग भी जब प्रोग्राम बनाएं तो सबसे पहले बना के आप लोग चेक कर लिया करें कि प्रोग्राम हमारे पास जो है एग्जीक्यूट हो रहा है। तो अभी देखें फाइव टाइम जो हमारे पास चेक इट वो प्रिंट हो गया। अब ये हमारे पास लूप कौन सी है, अगर आपने प्रीवियस वीडियो देखी है तो आपको मालूम होगा ये लूप कौन सी है, ये वाली लूप जो है वो कौन सी लूप है, ये सोचें माइंड में। तब तक मैं एक और लूप लिख, लिख लेता हूँ। इसको नाम देते हैं बी का, बी इक्वल टू इसको कर देते हैं वन के, वन के इक्वल नहीं करेंगे हम इसको, हम इसको करेंगे टू के इक्वल, क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास जो है वन के इक्वल हमने जो है लूप जो है वो कंटिन्यू कर चुके हैं। और उसके बाद इसको कर देंगे b less than and equal to a. अब ए यहाँ पर क्यों करेंगे, क्योंकि हमारे पास जो सबसे पहले आपको बता दूं, आप जान ही चुके होंगे ये लूप कौन सी है, ये जो बाहर वाली लूप होती है इसे कहते हैं आउटर लूप, ये होती है हमारे पास आउटर लूप। अब यहाँ पर हम लोग करेंगे ए, ए क्यों करेंगे, क्योंकि आउटर लूप के अंदर हमारे पास जो है जस्ट फाइव तक ही हम लोगों ने प्रिंट किया, तो यहाँ पर हम लोग फाइव नहीं लिखेंगे, हम लोग लिखेंगे ए लिखेंगे, क्योंकि ये आउटर लूप और इनर लूप दोनों का कंबाइन जो है वो हमारे पास आउटपुट आएगी। तो यहाँ पर हम लोग कर देंगे बी इंक्रीमेंट, और यहाँ पर अब हम लोग मज़ीद लिखेंगे। अब अब हम लोगों ने यहाँ पे लिखना है एक जस्ट, हम लोग यहाँ पे लिखेंगे सी आउट, सी आउट में हम लोग डालेंगे सबसे पहले स्टैरिक, क्योंकि हमें हम लोगों ने कुछ इस तरह का pattern जो है वो शो करवाना है। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे सी आउट, सी आउट के डबल कोट्स प्लस और यहाँ पर हम लोग लिखेंगे ये वाला फॉर्मेट, बी वाला फॉर्मेट। ये याद रखिएगा, जो लूप लिख रहे हैं उसी का फॉर्मेट आप लोग सॉरी वेरिएबल लिखेंगे जो आप लोग लूप यूज़ कर रहे हैं। और यहाँ पर इसको जो है हम लोग लिखेंगे यहाँ पर sum equal to sum, sum equal to sum plus B. आप लोग जो है इसको सम प्लस सम बी कर देंगे और इनको शो करवाने के लिए आपको सेकंड लूप में जाना पड़ेगा, जो आउटर लूप होगी आपके पास। यहाँ पर अब इक्वल टू का साइन शो कराएंगे, इक्वल टू का साइन, और यहाँ पर हम लिखेंगे कि sum, sum equal to and L. आप सोच रहे होंगे कि bilal भाई किस तरह से आप लिखे जा रहे हो, कोई समझ नहीं आ रही होगी आपको, यकीनन नहीं समझ आ रही होगी। मैं आपको अभी एक्सप्लेन करता हूँ, जस्ट प्रोग्राम मुझे बनाने दें, फिर आपको मैं इसको सारी चीज़ें एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। मज़ीद इसको समझने के लिए आप जब प्रैक्टिस करेंगे ना आप, तभी जाकर आपको समझ आएगी। जब तक आपको, अ, सिंपल लूप नहीं समझ आएगी तब तक आपको नेस्टेड For Loop बिल्कुल भी समझ नहीं आएगा। आपको समझ नहीं आएगी किस जगह पर एंडल लिखना है, किस जगह पर जो है, अ, स्टेटमेंट लिखनी है, किस जगह पर जो है प्लस लिखना है, फार्मूला लिखना है, लॉजिक लिखनी है। अब इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करते हैं, आप लोग इसकी जस्ट प्रैक्टिस करेंगे काफ़ी मरतबा, तभी आपको जाकर जो है प्रोग्राम जो हमारे पास हमारा जो है समझ आएगा। अब ये देख सकते हैं कुछ इस तरह के हमारे पास जो है आउटपुट आ चुकी है हमारे पास, लेकिन हमें तो ये आउटपुट चाहिए, ये वाली आउटपुट कैसे आएगी। अब ये चीज़ देखें, अब इसके अंदर देखिए आप फाइंड आउट करें क्या कौन सी चीज़ मिसिंग है इसके अंदर। वन मिसिंग है हमारे पास, वन, वन तो इसके अंदर है वन, लेकिन इसके अंदर वन हमारे पास नहीं है, इसके अंदर वन है। अब इसके लिए क्या करेंगे हम लोग, जस्ट पहली लूप के अंदर, पहली लूप के अंदर हम लोग सी आउट कर देंगे। सी आउट करने के बाद इसको वन के इक्वल रख देंगे जस्ट। अब इसको एग्जीक्यूट करेंगे तो अब ये देखें हमारे पास जो है प्रीवियस को मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। अभी जो हमने प्रोग्राम जो एग्जीक्यूट किया है वो ये, अब ये देखिए वन, वन आ गया इसके अंदर, आप लोग देख सकते हैं वन तो आ गया, लेकिन इसका आंसर जो है वो ठीक नहीं आ रहा, क्योंकि three plus two plus one जो है हमारे पास सिक्स के इक्वल होता है, जिस तरह हम लोगों ने अपने प्रोग्राम के स्टार्ट में देखा था, ये देखिए, लेकिन इसका आंसर जो है ठीक नहीं आ रहा। अब इसको किस तरह से करेक्ट करेंगे, अब यहाँ पर जस्ट हम लोग एक चीज़ की एडिंग करेंगे सम इक्वल टू वन के, यानी कि सम हमारे पास है, सम के अंदर हमारे पास क्या है वन ऑलरेडी हमारे पास डिक्लेयर है, ठीक है। जिस तरह इसी तरह से ये हमारे पास सम जो है वो यहाँ पर आ जाए, तो यहाँ पर आएगा सम हमारे पास, तो ऑलरेडी जो आगे के आगे प्रोग्राम जो हमारे पास वर्किंग करेगा इसी के साथ साथ जो है इसके अंदर एडिंग करता जाएगा और ये हमारे पास जो, अ, सब जिनका टोटल है वो निकालता जाएगा। अब इसको भी रिमूव करते हैं, अब इसको एग्जीक्यूट करते हैं एफ इलेवन से।
तो अब देख सकते हैं, अब ये देख सकते हैं हमारे पास आंसर भी इसका एक्यूरेट आ गया। जिस तरह हम लोगों ने प्रोग्राम के स्टार्ट में देखा था कि हमें जो आउटपुट चाहिए वो ये आ जाएगी। तो अब मैं आपको बता दूं, इसको प्रोग्राम को आपने अच्छे तरह से समझना है। सबसे पहले आप लोगों ने जब भी प्रोग्राम बनाना है उसके अंदर आपने आउटर लूप के अंदर कुछ भी नहीं लिखना, जस्ट इनर लूप के अंदर लिखना है। जो भी कुछ लिखना है इनर लूप के अंदर लिख के उसको एग्जीक्यूट कराना, जो आउटपुट आएगी उसके अकॉर्डिंग आपने कुछ चेंजिंग करनी है जहाँ तक आपको जो समझ आएगी, ठीक है। इसको जो है आपने लास्ट वाली जो स्टेटमेंट होती है इसको आपने आउटर लूप के अंदर ही लिखना है। इस चीज़ को आप लोग आउटर लूप के अंदर ही लिखेंगे तभी जाकर आपको जो है अच्छे से इसकी समझ आएगी। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का लेक्चर समझ आ गया होगा। अगर आपको क्वेश्चन हुआ तो मुझे कमेंट्स कीजिएगा। अगर क्वेश्चन हुआ तो अच्छा लगे लेक्चर तो लाइक कीजिएगा। अगर आप न्यू आते तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अपना ख्याल रखना, जो दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।